Welcome to my channel JTET cracker. आज फिर से इस चैनल में स्वागत है। आज बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर हम आए हैं, जो कि 7th phase BPSC जो एग्ज़ाम लेने वाली है बिहार टीचर के लिए, उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, इसी टॉपिक पर सारा क्वेश्चन यहाँ पर है। पहला क्वेश्चन हम देख देखते हैं, <clears throat> भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए अठारह सत्तावन ईस्वी की क्रांति को, बी सत्रह सत्तावन ईस्वी की क्रांति, सी बक्सर के युद्ध को, डी प्लासी के युद्ध को। इसमें आप लोग जल्दी जल्दी आंसर कीजिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है। इसका दूसरा नाम क्या है? सिपाही विद्रोह या सैनिक विद्रोह भी इसका दूसरा नाम है। और यहाँ पर सत्रह सत्तावन जो है ये प्लासी का युद्ध हुआ था, इसको भी याद रख लीजिएगा आप लोग। सत्रह सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ था। सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ था। तो ये दोनों गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अठारह सत्तावन ईस्वी क्रांति को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, राज्य हड़प नीति का सिद्धांत किनके द्वारा लागू किया जाता था? राज्य हड़प नीति को इंग्लिश में डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कहा जाता है। तो राज्य हड़प नीति का सिद्धांत जो है वो किनके द्वारा लागू किया गया था? Option number A Lord Canning, B Lord Dalhousie, C Warren Hastings, D इनमें से कोई नहीं। <clears throat> इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Lord Dalhousie के द्वारा राज्य हड़प नीति सिद्धांत का लागू किया गया था। इसके तहत जिन राजा को अपना पुत्र नहीं होता था या जो दत्तक पुत्र लेते थे तो उनकी संपत्ति को, उनको राजा बनने का अधिकार इस नीति के तहत नहीं था, बल्कि उनकी संपत्ति को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया जाता था। यही है राज्य हड़प नीति का सिद्धांत लॉर्ड डलहौजी के द्वारा लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन, डलहौजी द्वारा किन राज्यों के नवाबों की उपाधि जब्त कर ली गई थी? मतलब छीन लिया गया था। नवाब का जो उपाधि दिया गया था उस उपाधि को डलहौजी ने छीन लिया था। वे नवाब कहाँ के थे? ऑप्शन नंबर ए बंगाल के नवाबों की, बी अवध के नवाबों की, सी कर्नाटक और तंजौर के नवाबों की, डी उड़ीसा के नवाबों की। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कर्नाटक और तंजौर के नवाबों की डलहौजी ने उपाधि छीन लिया था। अगला क्वेश्चन है, अठारह सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नायक कौन था? अठारह सत्तावन ईस्वी का जो शुरुआत हुआ, जहाँ से उद्गम हुआ, उसका नायक कौन था? ऑप्शन नंबर ए झांसी की रानी, B Tatya Tope, C Kunwar Singh, D Mangal Pandey. इसका सही आंसर हो जाएगा option number D Mangal Pandey ने ही सबसे पहले अंग्रेजों के खिलाफ और एनफील्ड राइफल छोड़ने से इनकार किया था। इस तरह से प्रथम नायक जो था वो मंगल पांडे था। अगला क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को बैरकपुर छावनी से शुरू हुआ। बैरकपुर किस राज्य में स्थित है? ये अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह जो था वहाँ से प्रारंभ हुआ था। विद्रोह का चिंगारी वहाँ से फूटा था। कब? 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को, जब एनफील्ड राइफल के कारतूस को चलाने से इनकार कर दिया था और मंगल पांडे ने दो अंग्रेज अधिकारियों को मार मार दिया था। तो बैरकपुर में ही, बैरकपुर छावनी में मंगल पांडे थे पांडे थे, उन्होंने ही अंग्रेज अधिकारियों को गोली मार दिया था। और वे बैरकपुर कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में है। पश्चिम बंगाल में एक जिला है मुर्शिदाबाद, मुर्शिदाबाद के अंतर्गत बैरकपुर आता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। मंगल पांडे ने किन दो अंग्रेज अधिकारियों की हत्या कर दी थी? Option number A lieutenant Bagh और major sergeant Hewson, B Lord Dalhousie, C Lord Canning, D Lord Ripon. इसका सही आंसर हो जाएगा option number A lieutenant Bagh और मेजर सार्जेंट ह्यूसन को मंगल पांडे ने गोली से मार दिया था। अगला क्वेश्चन है, मंगल पांडे को कब फांसी दे दी गई? 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को, बी 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को, सी 10 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को और डी इनमें से कोई नहीं। तो मंगल पांडे ने जो गोली मारी थी वो कब मारी थी? लेफ्टिनेंट बाग और मेजर सार्जेंट को 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को मारी थी, लेकिन उस दिन मंगल पांडे को फांसी नहीं दिया गया, बल्कि मंगल पांडे को जो फांसी दिया गया वो दिया गया 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व दिल्ली में किसके द्वारा किया गया था? Option number A Bahadur Shah Zafar के द्वारा, बी तात्या टोपे के द्वारा, सी रानी लक्ष्मीबाई के द्वारा, डी बेगम हजरत महल के द्वारा। इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Bahadur Shah Zafar के द्वारा दिल्ली में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किया था। मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि बहादुर शाह जफर जो कि अंतिम मुगल वंश का शासक था। अगर क्वेश्चन आएगा कि मुगल वंश का अंतिम शासक कौन था तो उसका सही आंसर हो जाएगा option number A Bahadur Shah Zafar. इस तरह से एक ही क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन बन रहा है, आप लोग ध्यान से पढ़ना है आप लोग को। और ये जितना भी कंटेंट है ये सारा एकदम सिलेबस बेस्ड है, जिस सिलेबस में जो दिया गया है सारा उसी से उसी पर आधारित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, अठारह सत्तावन ईस्वी की क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? उनतीस मार्च अठारह सत्तावन ईस्वी को, दस मई अठारह सत्तावन ईस्वी को, आठ अप्रैल अठारह सत्तावन ईस्वी को, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दस मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का प्रारंभ हुआ कहाँ से? मेरठ से हुआ। यहाँ पर हम पहले जो क्वेश्चन दिए थे उसमें और इसमें कंफ्यूजन कंफ्यूज हो सकते हैं आप लोग, तो मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि उनतीस मार्च अठारह सत्तावन ईस्वी को मंगल पांडे ने दो अंग्रेज अधिकारी को मार दिया, लेकिन वहाँ से क्रांति का शुरुआत मतलब चिंगारी फूटा, लेकिन वहाँ सैनिक इकट्ठा होकर वहाँ से शुरुआत नहीं हुआ। उसके बाद आठ अप्रैल अठारह सत्तावन ईस्वी को फांसी दिया जाता है और दस मई अठारह सौ ये जब फांसी का खबर पूरे भारत में पहुंचा तो मेरठ में जो छावनी था सैनिकों का, तो वहाँ पर दस मई अठारह सत्तावन ईस्वी को सारा सैनिक इकट्ठा हुआ और वहाँ से अठारह सत्तावन ईस्वी की क्रांति का शुरुआत हुआ। इस तरह से मैं समझता हूँ कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार में अठारह सत्तावन ईस्वी के क्रांति का नेतृत्व किनके द्वारा किया गया था? Option number A Tatya Tope, B Veer Kunwar Singh, C Liaquat Ali, D Nana Saheb. इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Veer Kunwar Singh. Bihar के जगदीशपुर के शासक थे, वहीं से उन्होंने अठारह सत्तावन ईस्वी की क्रांति का नेतृत्व किया था। अगला क्वेश्चन है, अठारह सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Dalhousie, Lord Ripon, Warren Hastings, D number है लॉर्ड कैनिंग। इसका सही आंसर हो जाएगा option number D Lord Canning अठारह सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था। ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वी वी आई इसको एकदम नहीं भूलना, ये बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ अंठावन ईस्वी में बहादुर शाह जफर को कैद करके अंग्रेजों ने कहाँ रखा था? ऑप्शन नंबर ए चीन में, बी रंगून में, सी दिल्ली में, डी चंडीगढ़ में। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रंगून, जो कि बर्मा में आया आता है और अभी इसका नाम म्यांमार है। तो यहीं पर बहादुर शाह जफर को गिरफ्तार करके रखा था और अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में, अठारह सौ बासठ ईस्वी में इनका वहीं पर मृत्यु हो जाता है। क्वेश्चन ये भी आता है कि वह कौन सा मुगल वंश का वह कौन सा शासक था जिनकी मृत्यु भारत में नहीं हुई, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बहादुर शाह जफर। अगला क्वेश्चन है, कानपुर में अठारह सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किनके द्वारा किया गया था? रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, लियाकत अली, नाना साहब और तात्या टोपे। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नाना साहब और तात्या टोपे। अगला क्वेश्चन है, तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग, धोंदू पंत, नाना साहिब, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा तात्या टोपे का जो वास्तविक नाम था वो था रामचंद्र पांडुरंग, और नाना साहब का जो वास्तविक नाम था वो था धोंदू पंत। इसको भी याद रखना आप लोग को। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सैनिकों ने किस राइफल को इस्तेमाल करने से इनकार किया था? ऑप्शन नंबर ए सामान्य rifle, B Enfield rifle, C Indian rifle, D इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा बी एनफील्ड राइफल को इनकार कर दिया था, क्योंकि उसमें जो गोली का इस्तेमाल होता था, कारतूस का इस्तेमाल होता था, उस वो कारतूस सुअर और गाय की चर्बी से बना होता था, इसलिए मंगल पांडे ने ये गोली छोड़ने से, ये गोली का प्रयोग करने से इनकार कर दिया और अठारह सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का क्रांति का प्रारंभ हो गया। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Warren Hastings, Lord Cornwallis, Lord William Bentinck, Lord Mountbatten. इसका सही आंसर हो जाएगा option number C Lord William Bentinck Bharat का प्रथम गवर्नर जनरल था। अगर क्वेश्चन आएगा कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था तो उसका सही आंसर हो जाएगा वारेन हेस्टिंग्स। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, आपको ध्यान से पढ़ना है और समझ समझ के पढ़ना है। अगला क्वेश्चन है, डलहौजी के व्यक्तिगत सिद्धांत, पहले भी चर्चा एक बार कर चुके हैं, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स या हड़प नीति वही है। व्यक्तिगत सिद्धांत के अनुसार सबसे पहले किस राज्य को अंग्रेजी साम्राज्य में विलय किया गया था? ऑप्शन नंबर ए उड़ीसा अठारह सौ उनचास ईस्वी में, झांसी अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, नागपुर अठारह सौ चौवन ईस्वी में, सतारा अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सतारा। सबसे पहले अंग्रेजों ने जो मिलाया था अपने साम्राज्य में, तो सतारा को मिलाया था कब? अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में। अठारह सौ चौवन ईस्वी में नागपुर को मिलाया था, अठारह सौ तिरपन ईस्वी में झांसी को मिलाया था, अठारह सौ चौवन ईस्वी में उड़ीसा को मिलाया था। ये चारों आपको याद रखना है, चारों में से कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। अगला क्वेश्चन है, इनाम कमीशन कब लागू किया गया था? ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ बावन ईस्वी में, बी अठारह सौ चौवन ईस्वी में, सी अठारह सौ उनसठ ईस्वी में, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ बावन ईस्वी में इनाम कमीशन लागू किया गया था। किनके द्वारा? डलहौजी के द्वारा किया गया था। इसके अंतर्गत जो भूमि, जो क्षेत्र, ऐसा भूमि जो कि लगान, उस भूमि से जिस, ऐसा भूमि जिससे लगान की प्राप्ति नहीं होती थी, कर नहीं देता था, बगैर कर वाले भूमि को अंग्रेजी राज्य में मिलाने का प्रावधान इनाम कमीशन में उल्लेखित है। अगला क्वेश्चन है, भारत में रेलवे का जनक किसे माना जाता है? लॉर्ड डलहौजी को, लॉर्ड कैनिंग को, लॉरेंस को, इनमें से सभी। इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Lord Dalhousie को, जिन्होंने भारत में रेल का प्रारंभ किया, रेलवे का प्रारंभ किया। ये सबसे पहले रेलवे जो चला था अठारह सौ तिरपन ईस्वी में मुंबई से और ठाणे के बीच में चला था। और इसके अलावा पोस्ट पोस्ट ऑफिस जो देख रहे हैं, डाकघर जो देख रहे हैं, वो भी इसी का डलहौजी के द्वारा ही शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था? अठारह सौ छप्पन ईस्वी, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी, अठारह सौ अंठावन ईस्वी, अठारह सौ चौवन ईस्वी। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। लॉर्ड कैनिंग उस टाइम में भारत के गवर्नर जनरल थे, उन्होंने ही विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को लागू किया था। इससे पहले जो विधवा होती थी वो फिर से दोबारा उसको शादी करने का अधिकार नहीं था और उस टाइम में भी, उस टाइम में ही सती प्रथा अभी चल रहा था। लास्ट और अंतिम क्वेश्चन है बीस नंबर का, सन्यासी विद्रोह का उल्लेख किस उपन्यास में है? आनंद मठ में, कामरेड में, फ्री हिंदुस्तान में, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आनंद मठ में। तो आज का क्लास यहीं पर समाप्त होता है। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोगों से आग्रह है मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और।